Hello guys, myself Anshul Dhiman and welcome back to my YouTube channel Education Hub. So friends, हमेशा की तरह मैं आज की मेरी इस वीडियो में भी आपके लिए ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट कंटेंट लेकर आई हूँ। ये वाला हमारा जो है सीजी बोर्ड के हमारे जो स्टूडेंट्स हैं उनके जो अभी आप जानते हैं सिक्सटीन्थ ऑफ अप्रैल से आपके एंडलाइन आकलन या फिर एंडलाइनअसेसमेंट वार्षिक परीक्षा जो आपकी स्टार्ट हो चुकी है। तो कल भी आपका साइंस का था, अब जो है एटीन्थ को जो है आपका एटीन्थ ऑफ अप्रैल को आपका हिंदी का जो होने वाला है ये एंडलाइन आकलन जो आपका एग्ज़ाम होने वाला है उसके लिए मैं आपके लिए कुछ इम्पॉर्टेंट इसमें क्वेश्चंस लेकर आई हूँ। कुछ के मैंने सॉल्यूशंस भी आपको प्रोवाइड कराए हैं। इस वीडियो को बिना स्किप किए देखिएगा, एंड तक ध्यान से देखिएगा। I am hundred percent sure कि अगर आप इसको देखेंगे समझेंगे तो आपको जो है आपके एग्ज़ाम में इससे कुछ अच्छे क्वेश्चंस भी मिल जाएंगे और कुछ अच्छी हेल्प आपको ज़रूर मिलेगी। इससे पहले भी मैं हमेशा आपको आपके जो कोई भी असाइनमेंट्स होते हैं, आपके एग्ज़ाम्स होते हैं, कोई भी कंपटीशन होता है, हमेशा आपको कंटेंट प्रोवाइड करा देती हूँ और आपको वो पसंद भी आता है। तो ऐसे ही मुझे उम्मीद है कि आपको ये भी पसंद आएगा और आपके जो बाकी के सब्जेक्ट्स हैं आपको वो भी जल्दी से प्रोवाइड करा दिए जाएंगे। बस आप जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और जो है बेल आइकन जो आपको वो नीचे शो हो रहा है उसमें क्लिक करके जो ऑल नोटिफिकेशंस है उनको ऑन कर दीजिए, जिससे कि आपको आपके एग्ज़ाम से पहले ही तैयारी आपकी अच्छे से हो जाए। सो, अब हम स्टार्ट करते हैं। देखिए आपका जो इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है फिलअप जो आपको दिया गया है ये है हमारा हिरोशिमा और नागासाकी डैश में स्थित है। तो जो ये हिरोशिमा और नागासाकी है ये कहाँ पे स्थित है? ये है जापान, यानी कि ये जापान में स्थित है। फिर है भूजल का समास विग्रह डैश होगा। तो जो ये भूजल है इसका जो समास विग्रह होगा वो होगा भूमिजल, भू यानी कि भूमि। फिर है राजा का विलोम शब्द, राजा का विलोम रंक होता है, राजा रंक। फिर आपका फोर्थ है ईमानदार का भाववाचक संज्ञा डैश होगा। तो जो ये ईमानदार वर्ड है इसका जो भाववाचक संज्ञा है वो क्या होगा? वो होगा ईमानदारी। देन आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है पेड़ लदानी काबर कहे गे हवाए, यानी कि पेड़ को जो है दानी क्यों कहा गया है? तो पेड़ को दानी इसलिए कहा गया है क्योंकि वो जो है हमें जो पेड़ होते हैं, जो ट्रीज होते हैं, वो हमें फ्रूट्स वेजिटेबल्स यानी कि फल सब्जियां आदि जो है वस्तुएं प्रदान करते हैं, लेकिन खुद कुछ भी नहीं लेते हैं, है ना। वो बिना किसी मतलब लालच के ही प्रोवाइड कराते हैं हमको। फिर है भूजल के भंडारण व बढ़ाव के उपयोग लिखो। तो भूजल यानी कि जो भूमि का जल है उसको किस तरीके से उसका भंडार करना चाहिए, उसके बढ़ाना बढ़ाव होना चाहिए उसका, उसको आपके जो है उपाय लिखने हैं। तो फर्स्ट पे मैंने अपनी साइड से ही इस तरीके से लिखे हैं, बाकी आप अपनी तरीके से अगर आपने कुछ अच्छा और बेटर प्रिपेयर किया हुआ है आप उसको भी लिख सकते हैं। तो इसका आंसर आप है भूजल भंडार को सुरक्षित रखने के लिए हमें भूजल का समझदारी से प्रयोग करना चाहिए और भूजल को अधिक बर्बाद नहीं करना चाहिए।
नेक्स्ट आप सेकंड पॉइंट लिखेंगे, हम गांव, शहर आदि में छोटे बड़े जो तालाब, झील आदि बना सकते हैं जिसमें भरा पानी धीरे धीरे ज़मीन में अंदर रिसता रहता है। तो इससे जो है हम हमारा जो भूजल है उसको जो है बढ़ा सकते हैं, उसका भंडार कर सकते हैं। नेक्स्ट है विज्ञान, यानी कि जो ये साइंस है ये वरदान है या अभिशाप है। आपको इस विषय पर अपने विचार लिखने हैं, तो इसको आप अच्छे से पढ़िएगा, कुछ आप अपने नोट्स से देख लीजिए, अपने टीचर्स से हेल्प ले लीजिए, गूगल से सर्च कर लीजिए, आपको बहुत ईजीली इस टॉपिक पर कंटेंट प्रोवाइड हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा राम के, जो श्री राम जी थे उनके वनगमन के प्रसंग में किन्नरों के बारे में किस कथा का वर्णन मिलता है। सो ये आप अपनी बुक में से देख लीजिए एक बार। बाकी मैंने भी कुछ जो है जितना मुझे नॉलेज है, जितना पढ़ा है, देखा है, ये मैं आपको देती हूँ। मान्यता है कि प्रभु श्री राम जब चौदह वर्ष का वनवास काटने के लिए अयोध्या छोड़ने लगे तब उनकी प्रजा और किन्नर समुदाय भी उनके पीछे पीछे चलने लगे थे। तब श्री राम ने उन्हें वापस अयोध्या लौटने को कहा, यानी कि वो उनका साथ देने के लिए जो उनकी प्रजा थी उनको अपनी जो है उनकी प्रजा को सभी को जो है उनसे इतना प्रेम था, लगाव था उनसे, तो किन्नर भी जो थे समुदाय था वो पीछे पीछे उनके चलने लगा था उनके सपोर्ट के लिए। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारे समाज में फैली रूढ़ियों और अंधविश्वासों ने किस प्रकार लोगों में एक दूसरे के प्रति घृणा भाव पैदा कर दिए हैं। आजकल लोग जो मतलब ये अंधविश्वास होते हैं, रूढ़ियाँ होती है जो एक दूसरे से बहुत ज़्यादा नफरत करने लगे हैं, तो इसका मतलब क्या कारण है, इस वो आपको बताना है किस प्रकार हो चुका है। फिर है विरोध प्रदर्शन के दो तरीके होते हैं, यानी कि एक लड़ाई झगड़ा करके एंड होता है दूसरा शांति से। आपको दोनों तरीकों में कौन सा उचित लगता है, यानी कि अगर हमें आप किसी चीज़ के अगेंस्ट जाना है, किसी चीज़ का विरोध करना है, तो या तो वो लड़ाई झगड़े से भी कुछ लोग होते हैं जो लड़ाई झगड़े का यूज़ करते हैं, दूसरा होता है शांति से आपस में बैठ के उस बात को समझा जाए। जैसे कि अभी बहुत से वॉर्स भी होती रहती हैं, है ना, कंट्रीज़ को लेके भी आप हम इसका एग्जांपल ले सकते हैं। तो इसमें आपको जो बेटर लगता है आपको उसको आंसर में लिखना है। फिर है खंड ब या फिर सेक्शन भी बोल सकते हैं। इसमें आपको दो दो पर्यायवाची बताने हैं। ए स्वर्ण का एक होता है कनक, देन सेकंड आप मुझे जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए सेकंड आप इसका क्या लिखेंगे। तरु का होता है वृक्ष और पेड़। फिर विलोम शब्द आपको बताने हैं, दुर्लभ का होता है सुलभ, उत्तर का होता है प्रश्न। नेक्स्ट है छत्तीसगढ़ को और क्या-क्या नाम है। छत्तीसगढ़ के और क्या-क्या नाम है, यानी कि जैसे हम जानते हैं छत्तीसगढ़ को जो है धान का कटोरा भी बुलाया जाता है। इसका जो है बाकी आप जिन नामों को जानते हैं आप इसमें लिखेंगे और अच्छा होगा। नेक्स्ट है साल के बारह महीनों के हिंदी नाम लिखिए। तो ये आप जानते हैं साल के बारह महीने हमारे जो होते हैं, जो भी मंथ्स होते हैं, जनवरी फरवरी, आप इसमें हिंदी में अच्छे से लिखेंगे।
खंड से या सेक्शन सी, नीचे दिए गए शब्दों को शुद्ध करके लिखो, यानी कि ये आपको जो है अशुद्ध दिए गए हैं, गलत मिस्टेक्स दी गई हैं, आपको इनको सही करके लिखना है। विज्ञान, विज्ञान हम सही से ऐसे लिखते हैं। फिर है वैज्ञानिक, ये वैज्ञानिक नहीं होता, ये होता है वैज्ञानिक, ठीक है। नेक्स्ट है बिजली की बचत किस प्रकार की जा सकती है, तो इसके भी बहुत अच्छे अच्छे पॉइंट्स हैं हमारे कि जब हमें किसी चीज़ का उपयोग नहीं करना होता है तो हमारे जो उपकरण होते हैं जिनका हम यूज़ कर रहे होते हैं, वो चाहे टीवी हो, फ़ैन हो, बल्ब हो, है ना, उनका हमें स्विच जो है ऑफ करना चाहिए जब हमारे वो हमको उनकी नीड नहीं होती है। ऐसे नहीं है कि वेस्टेज वो चली जा रहा है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी पौधे को यदि पानी न दे तो उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो ये भी आप जानते हैं, हमारे जो पेड़ पौधे होते हैं अगर उनको प्रॉपर जो है पानी नहीं दिया जाएगा तो वो सूख जाएंगे, मुरझा जाएंगे और नष्ट हो जाएंगे। तो इसको भी आप अपने तरीके से अच्छे से लिखेंगे। सो गाइज ये थे हमारे सॉल्यूशंस, आपका जो है सैम्पल, और आई होप कि आपको पसंद आए, आपके एग्ज़ाम के लिए हेल्पफुल हो। अगर आपको वीडियो पसंद आई है so guys please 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 hit the like button और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मुझे अपनी ANSHU को ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए जिससे कि मैं आपको भी अच्छे अच्छे जो है इसी तरीके से कंटेंट प्रोवाइड कराती रहूँ। So good luck for your exam and जल्दी से मुझे कमेंट बॉक्स में अपने सब्जेक्ट्स बता दीजिए और आपके जो फ्रेंड सर्कल हैं, आपकी जो फैमिली मेम्बर्स हैं, आपके कोई भी कज़न्स हैं, है ना, उनको ये जल्दी से शेयर कर दीजिए जिससे कि उनको भी एग्ज़ाम में अच्छी हेल्प मिल सके। सो आज के लिए इतना ही। Good luck, thank you so much, keep supporting guys.